Hello friends, eLearningGang की इस video में आपका स्वागत है। दोस्तों इस video में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पर हम बात करने वाले हैं, Sovereign Gold Bond Scheme 2020-21 government ने लॉन्च किया है इसको रिसेंटली RBI के थ्रू। दोस्तों इस Gold Bond Scheme के बारे में जो भी इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं उनको हम इस video में डिस्कस करेंगे और इस Gold Bond Scheme में हमें पैसा इन्वेस्ट करना है या नहीं करना है उसके बारे में भी जानेंगे, क्या और क्यों, और नहीं करना तो क्यों नहीं करना, उन सब चीज़ों के बारे में भी जानेंगे। दोस्तों ध्यान देना, कोविड नाइन्टीन की वजह से हमारा शेयर मार्केट में काफ़ी गिरावट हुआ है और यही नहीं, जो रिस्क फ्री Investment है, Saving Scheme है, उनके ब्याज दर में भी भारी गिरावट हुई है। और यही रीज़न है कि यह Gold Bond Scheme को अगर हम कंपेयर करें दूसरे Saving Scheme से तो यह कड़ी टक्कर देता है आज की तारीख में। दोस्तों जल्दी से आगे बढ़ते हैं और सबसे पहले हम बेसिक चीज़ों के बारे में जान लेते हैं। दोस्तों ये जो Gold Bond होता है वो भी गोल्ड का ही एक फॉर्म होता है, लेकिन ये इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म होता है। दोस्तों ध्यान देना है कि ये जो Gold Bond issue किया जा रहा है वो RBI कर रहा है और गवर्नमेंट के बिहाफ पे कर रहा है, तो यहाँ पर सेफ्टी और सिक्योरिटी हंड्रेड परसेंट है। उसके अलावा एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ का आपको ध्यान देना है कि ये जो बॉन्ड दो हज़ार बीस इक्कीस का issue होने वाला है वो सिक्स ट्रेंचेज में, मतलब छः सीरीज में किया जाएगा। सबसे पहले बीस अप्रैल दो हज़ार बीस से सब्सक्रिप्शन चालू होगा और अंत ये आठ सितंबर दो हज़ार बीस को होगा। मतलब बीस अप्रैल दो हज़ार बीस से लेके आठ सितंबर दो हज़ार बीस के बीच में छः सीरीज का बॉन्ड issue किया जाएगा। अब कौन सा सीरीज किस डेट में सब्सक्राइब किया जा सकता है, कब issue होगा, उसके बारे में हम आगे बात करेंगे। छः सीरीज के हम डेट और आपको डेट ऑफ issue सब बताने वाले हैं आगे इस video में। अभी हम आगे बढ़ते हैं और सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में बात कर लेते हैं। जो पीरियड होगा बॉन्ड का, जो टेनर होगा बॉन्ड का, वो आठ साल का होगा। लेकिन कोई अनसर्टेनिटी आ जाए और अगर हमें बॉन्ड को रिडीम करना है तो क्या हम कर सकते हैं? तो ऑप्शन अवेलेबल है, लेकिन ये ऑप्शन पाँच साल कंप्लीट होने के बाद ही हम अप्लाई कर सकते हैं। मतलब एग्जिट ऑप्शन तो अवेलेबल है लेकिन पाँच साल कंप्लीट होने के बाद। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है। अब हम जानते हैं कि कौन इस बॉन्ड को खरीद सकता है। Resident individual, Hindu undivided family, trust, universities और चैरिटेबल इंस्टीट्यूशन। तो दोस्तों इंडिविजुअल और ये एंटिटीज ही Gold Bond Scheme में सब्सक्राइब कर सकते हैं। अब हम जानते हैं कि अगर सब्सक्राइब करना हो तो हमें कहाँ से सब्सक्राइब करना पड़ेगा, कहाँ से हम खरीद सकते हैं। तो पोस्ट ऑफिस से आप खरीद सकते हैं, लेकिन ध्यान देना हर पोस्ट ऑफिस में ये अवेलेबल नहीं है। उसके अलावा बीएसई और एनएसई से भी आप सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। नोटिफाइड शेड्यूल कमर्शियल बैंक है, वहाँ से भी आप सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। Stock holding corporation of India limited, यहाँ पर भी आपको सब्सक्रिप्शन मिल जाएगा। अब हम जानते हैं कि Investment का लिमिट कितना है। दोस्तों मिनिमम एक ग्राम का सब्सक्रिप्शन आप ले सकते हैं। मैक्सिमम चार किलो तक का सब्सक्रिप्शन ले सकता है इंडिविजुअल और हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली। लेकिन ट्रस्ट या दूसरे एंटिटीज जैसे यूनिवर्सिटी और चैरिटेबल इंस्टीट्यूशन, उनके केस में मैक्सिमम लिमिट है 20 किलो का, मतलब 20 किलो तक का गोल्ड का जो अमाउंट होता है उतने का सब्सक्रिप्शन आप ले सकते हैं। तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। Investment एक ग्राम से स्टार्ट होता है, चार किलो तक जाता है इंडिविजुअल और हफ के लिए, और 20 किलो जाता है ट्रस्ट और उसके जैसे जो दूसरे एंटिटीज हैं। तो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। उसके बाद हम बात करते हैं इंटरेस्ट इनकम की। दोस्तों ध्यान देना है, इस बॉन्ड में आप अगर पैसा इन्वेस्ट करते हैं तो यहाँ पर आपको ईयरली इंटरेस्ट मिलता है ढाई परसेंट पर एनम। अब कुछ लोग यहाँ पर सोचेंगे ये तो बहुत ही ज़्यादा कम है, ऐसा नहीं, आप पूरा वीडियो देखिए, आगे आपको पता चल जाएगा ये भी बहुत ही रीजनेबल Interest rate है। तो 2.5% पर एनम मिलता है और ये जो इंटरेस्ट है वो हर छः महीने में आपको मिलेगा। तो ये एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पर एक और बेनिफिट हमें मिलता है, कैपिटल इनकम। कैपिटल इनकम क्या होता है कि मान लीजिए हम गोल्ड खरीदते हैं पचास हज़ार का और वो फ्यूचर में मतलब आठ सालों के बाद सत्तर या अस्सी हज़ार का हो जाता है, उसकी वैल्यू बढ़ जाती है, तो उसको कैपिटल इनकम कहा जाता है, कैपिटल एप्रिसिएशन होता है। तो इस चीज़ का ध्यान देना कि कैपिटल इनकम भी आपको मिलता है, इसके अलावा इंटरेस्ट इनकम भी मिलता है, इसीलिए यहाँ पर बेनिफिट हमें मिलता है इस बॉन्ड में। अब हम जानते हैं टैक्सेबिलिटी के बारे में। ध्यान देना है, आठ साल कंप्लीट हो जाते हैं, उसके बाद हम जब ये बॉन्ड को रिडीम करेंगे तो हमें लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन पर कोई टैक्स नहीं लगेगा। तो ये बहुत ही बड़ा बेनिफिट है। लेकिन आठ साल से पहले ही अगर करते हैं तब long term capital gain tax लगेगा। जैसे कि हमारे पास ऑप्शन होता है कि पाँच साल कंप्लीट होने के बाद हम चाहें तो अपने बॉन्ड को रिडीम कर सकते हैं और पैसा ले सकते हैं, तो वहाँ पर long term capital gain tax लगेगा, इस चीज़ का ध्यान देना। उसके अलावा जो इंटरेस्ट मिलेगा वो भी टैक्सेबल होगा, वो हमारी इनकम में जुड़ते जाएगा। तो ये इंपॉर्टेंट फैक्टर्स है, इसका भी आपको ध्यान रखना है। तो ये तो हमने बहुत सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट को डिस्कस कर लिया। अब हम जानते हैं कि क्या रीज़न है कि हमें Gold Bond Scheme में पैसा इन्वेस्ट करना चाहिए, क्यों Gold Bond Scheme में पैसा इन्वेस्ट करना चाहिए।
सबसे पहले तो गवर्नमेंट का स्कीम है, रिस्क फ्री है, इसमें कोई भी रिस्क नहीं है पैसा डूबने का, तो ये सबसे इम्पोर्टेंट फैक्टर है। और आज की तारीख में जो इन्वेस्टर है, निवेशक है, वो ऐसे ही ऑप्शन ढूंढ रहा है। उसके अलावा सेकंड इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि हमें फिक्स्ड इंटरेस्ट इनकम मिलेगा। ये जो Interest rate हमने बताया 2.5% वो फिक्स्ड है, मतलब हर साल हमें 2.5% मिलेगा, जो कि हर छः महीने में हमारे को इंटरेस्ट भी मिल जाएगा। उसके अलावा कैपिटल एप्रिसिएशन है, हमारे बॉन्ड का प्राइस जो है वो बढ़ते भी रह सकता है। अगर गोल्ड का प्राइस बढ़ेगा, जो नॉर्मल गोल्ड होता है उसका प्राइस बढ़ेगा, तो हमारे बॉन्ड का प्राइस भी बढ़ते ही रहेगा। तो ये एक बेनिफिट हमें मिल जाता है। उसके अलावा टैक्स बेनिफिट भी मिलता है। आठ साल कंप्लीट होने के बाद भी हमें लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन पर टैक्स नहीं लगता। ये एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट फैक्टर है। तो यही सब रीज़न है जिसकी वजह से हम Gold Bond Scheme में पैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं। उसके अलावा दोस्तों कुछ ऐसे रीज़न भी जान लेते हैं जो कि हमें डिस्करेज करते हैं, हमें हतोत्साहित करते हैं कि हमें Gold Bond Scheme में पैसा इन्वेस्ट करना है या नहीं करना। और आज की तारीख में जैसे कोविड नाइन्टीन चल रहा है तो यहाँ पर हमें लिक्विडिटी की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत लगती है, क्योंकि फ्यूचर में क्या होगा हमें पता नहीं है। रोजगार बंद है, एम्प्लॉयमेंट बंद है, तो पैसों की ज़रूरत हमें पड़ सकता है। लेकिन Gold Bond Scheme जो है यहाँ पर लिक्विडिटी की ही प्रॉब्लम है। इन केस अगर पाँच साल से पहले हमें कोई अनसर्टेनिटी आ जाए और पैसों की ज़रूरत पड़े तो हम इसको रिडीम नहीं कर सकते हैं पाँच साल से पहले। पाँच साल के बाद कर सकते हैं, लेकिन पाँच साल के पहले नहीं कर सकते हैं। तो ये एक बड़ा डिसएडवांटेज है। एक ही डिसएडवांटेज है, लेकिन ये डिसएडवांटेज काफ़ी बड़ा है। तो आप अगर Gold Bond Scheme में पैसा इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो मैंने आपको इसके फीचर्स भी बता दिए हैं, फिर क्या एडवांटेज है और क्या डिसएडवांटेज है उनके बारे में भी बता दिया है। अब मैं आपको बताता हूं कि जो सीरीज है उनके डेट क्या है, सब्सक्रिप्शन डेट क्या है और issue के डेट क्या है। देखिए यहाँ पर सीरीज वन 20 अप्रैल से सब्सक्रिप्शन स्टार्ट होगा, 24 अप्रैल तक होगा और इसका डेट ऑफ issue होगा 28 अप्रैल। उसी तरीके से सीरीज टू का मई 11 से लेकर 15 के बीच में होगा और इसका डेट ऑफ issue होगा 19। आप इस वीडियो को पॉज कर लीजिए और आप देख सकते हैं सीरीज थ्री का क्या डेट है, सीरीज फोर फाइव सिक्स का डेट देख लीजिए, ठीक है। तो दोस्तों I hope कि आपको पता चल गया होगा कि सब्सक्राइब कब करना है और डेट ऑफ issue क्या है। अब हम जानते हैं कि जो हम एक ग्राम से लेकर चार किलो तक का सोना लेंगे वो कौन सी प्राइस पर लेंगे, जो बॉन्ड हम हमें issue होगा वो किस प्राइस पर होगा। तो हम ये वीडियो बना रहे हैं 16 तारीख को, अभी भी issue प्राइस नहीं आया हुआ है, लेकिन issue प्राइस कैलकुलेट कैसे करना वो बता दिया गया है। दोस्तों जैसे कि अभी हमने देखा कि सीरीज वन को अगर सब्सक्राइब करना हो तो 20 तारीख से लेकर 24 अप्रैल तक के बीच में कर सकते हैं। दोस्तों जिस दिन सब्सक्राइब किया जाएगा बॉन्ड को, उसके पहले के जो तीन वर्किंग डेज होंगे उसमें जो ट्रिपल नाइन प्योरिटी वाला गोल्ड होगा उसका जो क्लोजिंग प्राइस होगा उसका एवरेज निकाला जाएगा और जो एवरेज होगा वही issue प्राइस होगा। अब हमें क्लोजिंग प्राइस कहाँ से मिलेगा ट्रिपल नाइन प्योरिटी वाले गोल्ड का? तो दोस्तों RBI ने इसके बारे में भी बताया है कि India Bullion and Jewellers Association Limited, इनकी वेबसाइट पर आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर हमने मेथड बता दिया है, लेकिन आपको कैलकुलेशन के बारे में ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है। issue प्राइस जैसे ही आएगा हर सीरीज़ का मैं आपको बताते रहूँगा। आपको सिर्फ हमें सब्सक्राइब कर लेना है। उसके अलावा फेसबुक, ट्विटर या इंस्टाग्राम पर भी आप हमसे जुड़ सकते हैं। तो जो भी issue प्राइस आते रहेंगे हर सीरीज़ के, वो मैं आपको अपडेट कराते जाऊँगा। दोस्तों ध्यान देना, अब issue प्राइस हमें पता चल जाएगा तो पेमेंट कैसे करना। कैश बीस हज़ार तक का दे सकते हैं, लेकिन अभी लॉकडाउन है तो कैश ज़्यादा यूज़ नहीं होगा मुझे ऐसे लगता है। डिमांड ड्राफ्ट और चेक भी ज़्यादा यूज़ नहीं होगा, इलेक्ट्रॉनिक पेमेंट ही ज़्यादा यूज़ होगा। और यहाँ पर हमें डिस्काउंट मिलेगा पचास रुपये पर, इस चीज़ का आपको ध्यान देना है। अब हम जानते हैं रिडेम्पशन प्राइस का। रिडेम्पशन प्राइस तो हमें आठ साल के बाद ही पता चलेगा, फिर भी उसका कैलकुलेशन कैसे होगा RBI ने बता दिया है। जिस तरीके से issue प्राइस निकाला जाता है उसी तरीके से रिडेम्पशन प्राइस भी निकाला जाएगा। यहाँ पर भी लास्ट थ्री वर्किंग डेज का क्लोजिंग प्राइस का एवरेज निकाला जाएगा और क्लोजिंग प्राइस हमें मिल जाएगा India Bullion and Jewellers Association Limited की वेबसाइट पर। तो दोस्तों ये भी कुछ इंपॉर्टेंट फैक्टर्स थे जिनके बारे में जानना बेहद ही जरूरी था। तो दोस्तों इस video में बस इतना ही। I hope कि ये video आपके लिए यूजफुल रहा होगा। दोस्तों आपको यह Gold Bond Scheme कैसे लगा है आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। दोस्तों मिलते हैं आपसे अगले video में, तब तक आप हंसते रहें, मुस्कुराते रहें। धन्यवाद।